दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्त, बहुत सारे फाउंडर्स मित्र कह रहे हैं कि अगर इस फरवरी मंथ में भी कुछ शुरू नहीं हो सका या ट्रैफिक बोनस कमीशन नहीं मिल सका या विड्रॉल लगे पे आउट नहीं आ सके तो सभी founding members को एक साथ मिलकर आवाज़ उठाना होगा। कहीं ऐसा ना हो कि हम सफलता मिलने की राह में हर दिन हर पल अपनी पलकें बिछाए रहें, सुबह शाम दिन रात अपनी सफलता शुरू होने के इंतजार करते रहें और अंत में पता चले कि यहाँ कुछ भी नहीं होने वाला, यहाँ कुछ भी नहीं मिलने वाला। इस बार के 10 दिनों के लिए वैलिडिटी बढ़ने से अधिकतर founding members तमाम तरह की बातें करने लगे हैं। बहुत सारे लोग तो ये भी कह रहे हैं कि ONPASSIVE में किसी के जुबान का कोई कीमत भी है या नहीं। 2020 से ही हम यह सुनते आ रहे हैं कि नेक्स्ट मंथ में सब कुछ होना शुरू हो जाएगा, नेक्स्ट वीक में सब कुछ होना शुरू हो जाएगा और इसी आस उम्मीद में इंतजार करते करते तीन सालों से भी अधिक गुजर गया। जहां से हम लोग शुरुआत किए थे आज भी वहीं खड़े पड़े हैं। कुछ भी बदलाव नहीं हो सका जीवन में। जीवन को बेहतर बनाने की आस उम्मीद लिए फाउंडर पोजीशन लिए थे ONPASSIVE का, बट ये हकीकत है कि जिंदगी बदलने, सपनों के पूरे होने, वैलेट में बेशुमार एप्पल्स आने की आस में आज हो जाएगा, कल हो जाएगा, इस महीने हो जाएगा, उस हफ्ते हो जाएगा, राह देख देख कर आंखें पथराने लगी हैं। सोच सोच कर अब मन परेशान होने लगा है। बेहतर होने की आस में जीवन और बदतर होते चला जा रहा है। अगर हम ONPASSIVE से बहुत अधिक उम्मीदें नहीं लगाए रहते, अगर बड़े से बड़े सपने इससे हम नहीं संजोए रहते, जैसे जी रहे थे पहले जीते अपना, क्या प्रॉब्लम था, हमें उसी में जीने की आदत थी। बट अब उम्मीदें और सपनों के वजह से तो जीना भी मुश्किल हो गया है। कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि जीवन में आगे क्या होगा और क्या नहीं होगा। आज के करंट सिचुएशन में बहुत सारे founding members कुछ इस तरह की बातें कर रहे हैं। उन्हें यह विश्वास करना मुश्किल लग रहा है कि ONPASSIVE से हमारा कभी ज़िंदगी बदलेगा, हमारी ज़रूरत और सपने कभी पूरे होंगे, हम लग्जरी लाइफ कभी जिएंगे, हमारे पास कभी लग्जरी गाड़ियां और लग्जरी बंगले होंगे, कभी हम फाइनेंशियली फ्री हो जाएंगे। बार बार किसी चीज़ के होने का अनाउंसमेंट होने से और वैसा कुछ भी नहीं होने से बहुत सारे founding members के दिल और उम्मीद टूटने लगे हैं। वे समझ नहीं पा रहे हैं कि ONPASSIVE को ज्वाइन करने का उनका निर्णय सही था या गलत। अधिक देर होने से अब धीरे धीरे कुछ founding members अपने इन्वाइटर या लीडर्स पर भी दबाव बनाने लगे हैं कि हमसे फाउंडर पोजीशन या सब्सक्रिप्शन के लिए जो पे करवाए हैं आपने ONPASSIVE को, उसका दस गुना करके हमारा रिफंड करिए। कैसे रिफंड करिएगा ये जानना समझना आपका काम है। हमें तो भाई दस गुना करके हमारा रिफंड चाहिए, हम किसी दूसरे जगह लगा के दस गुना से भी अधिक कमा लिए होते। और इस तरह की बातें अभी से ही देखकर ऐसा लग रहा है कि अगर जल्दी से कुछ भी करके थोड़े बहुत भी एप्पल्स नहीं आने लगते हैं लोगों के वैलेट में, तो शायद स्थिति बहुत सामान्य नहीं रह जाएगा। लोकल इन्वाइटर एंड लीडर्स को कुछ परेशानी झेलना पड़ सकता है, अभी भी कुछ लोगों को झेलना पड़ रहा है, लेकिन अभी सब कुछ समझा बुझाकर शांत कर दिया जा रहा है कि घबराइए मत, धैर्य रखिए, बहुत जल्द सब कुछ शुरू होने वाला है। बड़ी भाग्य से मिला है यह फाउंडर पोजीशन, इसे हर हाल में संभाल के रखिए। रिफंड के बारे में सोचिए भी मत, वरना बाद में जीवन भर पछताने के सिवा कुछ भी हाथ नहीं लगेगा।
आप कभी माफ़ नहीं कर पाएँगे अपने आप को। लेकिन सवाल ये उठता है कि कुछ इस तरह के सांत्वना कोई कब तक दे सकता है किसी को? कोई कब तक किसी को मोटिवेट करके रख सकता है? सबके सोच विचार या नज़रिया एक जैसा तो है नहीं। सबके सहन और बर्दाश्त करने की क्षमता तो एक बराबर है नहीं। सभी के अंदर एक जैसी क्षमताएँ तो है नहीं धैर्य रख लेने का, सब्र कर लेने का। अब लोगों को किसी अपडेट्स मिलने या अनाउंसमेंट होने का इंतज़ार नहीं है। अब वे सीधा एप्पल्स चाहते हैं अपने वॉलेट में, जिससे उनका ज़रूरत और सपना पूरा हो सके। ऐसे बहुत ही कम founding members हैं जो अब अधिक इंतज़ार करने के मूड में हैं। सभी के सभी ट्रैफ़िक डिस्ट्रीब्यूट होने एंड बोनस कमीशन मिलने की राह देख रहे हैं। इससे कम पर अब उन्हें संतोष नहीं है। दोस्त, हम लगभग दो तीन चार सालों से ONPASSIVE से अपनी सफलता के शुरू होने का इंतज़ार करते आ रहे हैं। अब हमारे तमाम दिग्गज leaders and CEO mister S भी कह रहे हैं कि बस अब सिर्फ़ चंद दिनों की बातें हैं। ONPASSIVE से हर एक founding members का सपना पूरा होने लगेगा। जहाँ हमने अपनी सफलता के लिए दो तीन चार सालों तक इंतज़ार कर लिए, क्या हम उतने बड़े सक्सेस एंड अचीवमेंट के लिए कुछ दिन और इंतज़ार नहीं कर सकते? कुछ दिनों तक और हम धैर्य नहीं रख सकते? हम यह मानते हैं कि बहुत अधिक परेशानियों और मुश्किलों का हमें सामना करना पड़ रहा है, और ऐसा भी नहीं है कि ये सारी मुश्किलें या परेशानियाँ ONPASSIVE का ही then है। ये सब पहले से ही है हमारे जीवन में। हमने तो सिर्फ़ दस बीस हज़ार रुपये ONPASSIVE को पे किए हैं फाउंडर पोजीशन एंड सब्सक्रिप्शन के लिए। क्या वह दस बीस हज़ार हम पे नहीं किए होते, वह हमारे पास ही होता दस बीस हज़ार, तो क्या हमारे सारे परेशानियों और मुश्किलों का हल हो जाता? कभी नहीं होता। अब आप कहेंगे बात दस बीस हज़ार रुपयों का यहाँ नहीं है, बात है जो हम इससे बहुत सारी उम्मीदें लगा लिए हैं, इससे बड़े बड़े सपने संजो लिए हैं। तो दोस्त, ONPASSIVE से कहाँ किसी भी founding members के उम्मीद या सपने टूटे हैं? वो तो सीना ताने खड़े हैं हमारे सभी उम्मीदों पे खरे उतरने के लिए और हमारे सारे संजोए सपनों को पूरे करने के लिए। वो भागा कहाँ है? कहाँ उसने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं? अरे अभी तो शुरू भी नहीं हो सका है कुछ भी। अभी तो हम इंतजार में हैं सब कुछ शुरू होने के, और बहुत ही जल्द सब कुछ शुरू होने भी वाला है। अगर मिस्टर एस आकर कह देंगे कि यहाँ किसी भी founding members को कुछ नहीं मिलने वाला, यहाँ किसी का ज़िंदगी नहीं बदलने वाला, यहाँ किसी के सपने नहीं पूरे होने वाले, तब हम मान लेंगे कि हमारे उम्मीद और सपने टूट गए। बट ऐसा तो उन्होंने हमसे कभी कहा नहीं है। वे तो आज भी उन वादों पे कायम है हंड्रेड परसेंट जो वे कई बार हमसे कमिटमेंट कर चुके हैं। वे आज भी इस बात को कहते हैं कि मैं सभी founding members का ज़िंदगी बदल के रहूँगा, मैं सबके सपने पूरे करके रहूँगा, मैं सभी को आर्थिक आज़ादी दिला के रहूँगा। वे कहाँ कभी भी मुकरे हैं अपने वादों से। वे अपने कमिटमेंट और हमारी उम्मीदों और भरोसों पर हंड्रेड परसेंट खरे उतरने के लिए पूरी तरह से प्रयासरत और दृढ़ संकल्पित हैं। अब कोई अपने मन से कुछ भी सोचता रहे, उसका क्या किया जा सकता है? आज सीईओ मिस्टर एस को कमोबेश दुनिया के लगभग 200 कंट्री के लोग जानते हैं। क्या आपको ऐसा लगता है कि वो अपने मिशन में नाकामयाब होके पूरे देश दुनिया में अपना नाम खराब करना चाहेंगे?
तभी तो वे बार बार कहते भी हैं कि मैं या तो करूँगा या फिर मरूँगा। दोस्त, ऐसा कह देने के लिए भी बड़ा कलेजा होना चाहिए, तभी कोई इस तरह के बात कह सकता है। जैसे हमारा सपना है ONPASSIVE से बहुत बड़ी कामयाबी और उपलब्धियों को हासिल करने का, उसी तरह से मिस्टर एस का भी सपना होगा अपने मिशन में हंड्रेड परसेंट कामयाब होने का, और वे अपने मिशन में लगभग कामयाब हो भी चुके हैं। बस सिस्टम को स्टेबल करने का एंड सारे चीज़ों को सुव्यवस्थित करने का समझ लीजिए यह अंतिम चरण चल रहा है, और इसी के बाद वह सब कुछ होने लगेगा जिसका हम सभी इंतजार कर रहे हैं। फिर हमारे जीवन की सारी समस्याएं, सारी मुश्किलें, सारी तकलीफें कहां और कैसे गायब हो जाएंगे शायद हम समझ भी ना पाएं। घबराने से कुछ भी नहीं होता दोस्त, और धैर्य रख लेने से, सब्र कर लेने से सब कुछ मिल जाता है ज़िंदगी में। बस एक बात हमेशा याद रखना, अपनी ज़िंदगी में अच्छे वक्त को, खूबसूरत पलों को देखने के लिए हमें कुछ बुरे वक्त को भी झेलना पड़ता है, और उन्हीं बुरे वक्त में जो इंसान धैर्य रख लेता है, सब कुछ सहन और बर्दाश्त कर लेता है, वह पा लेता है अपने लक्ष्य और सपनों को। हर परिवार समाज में कोई ना कोई एक व्यक्ति ऐसा जरूर होता है जो गरीबी की जंजीर को तोड़ के रख देता है। बस समझ लीजिए आप वही व्यक्ति हैं और इस काम के लिए ऊपर वाले की कृपा के वजह से सिलेक्शन हुआ है आपका। दोस्त, हमें विरासत में नहीं मिली है अमीरी, हम ONPASSIVE में आके अपनी सक्सेस स्टोरी खुद लिखने जा रहे हैं। दोस्त, जहां सबकी हिम्मत समाप्त हो जाती है वहीं से इतिहास रचने वालों की शुरुआत होती है। अच्छे दिनों को पाने के लिए बुरे दिनों से लड़ना ही पड़ता है। सबकी जिंदगी का एक मुकाम होता है, अब हमारी जिंदगी तो बस ONPASSIVE के नाम है। दोस्त, दुनिया में कोई भी इंसान नहीं हारता, बल्कि हारती है उसकी सोच। बस सोच को बदलो, जिंदगी और भविष्य निश्चित बदलेगा। समय बड़ा बलवान होता है, बस सही समय आने का इंतजार करें। कभी-कभी जिंदगी में आगे बढ़ते रहने के लिए बहरा भी होना जरूरी होता है, क्योंकि अधिकतर लोगों की बातें हमारे मनोबल को गिराने वाली होती हैं। दुनिया में सिर्फ एक इंसान ही आपको आगे लेकर जा सकता है और वो है आप खुद। बस खुद पे भरोसा रखें कि हमारा जिंदगी बदल के रहेगा, हमारे सारे सपने पूरे होके रहेंगे और यकीन मानिए एक दिन ऐसा होके रहेगा। आप अपने आप से कभी मत हारना, फिर कोई दूसरा आपको नहीं हरा पाएगा। दोस्त, इसी महीने कोई बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने का उम्मीद है। बस अपना धैर्य और विश्वास बनाए रखें, हम जीतेंगे जरूर, हम निश्चित कामयाब होंगे। आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।